थे हलो फ्रेंट्स, व्लेकम तो माई चैनल माई गार्डन my home फ्रेंट्स आज मैं आपको अपने बाल कोनी में जो मैंने ग्रेफ्म बाहिन लगा रखी है उसके बारे में बताने जा रहे जैसा कि आप देख रहे हैं यह ग्रेप बाइन में अपनी बालकोनी में बार रखी है और यह उपर तक कि यह उपर इसमें ग्रेप लगे हुआ है तो यह जो है मैंने यह जो इसके लिए जो पोट में लिया है गंबला लिया है वो बन एंड हाफ फीट वाइ बन फीट का जो गंबला है इसे मैंने ग्रौ किया हुए तो बहुत अच्छी है ग्रौ हुई है और जो मिटी जो मैंने गुनाई हुए है इसमें 20 परसेंट मैंने कोको फीड लिया है और 30 परसेंट जो है कंपोस्ट बर्मी कंपोस्ट का डाली और 50 परसेटेंट वह मैंने गर्डन सोइल का यूज किया और लास्ट ये मैंने रेड़ लगाइं थी ये रेड ब्राइटी के ग्रेप से यह नियुज किया नास्ट दो लगाई थी तो बहुत अच्छ इसकी ग्रोथ हुई है लास्ट टो ग्रेप स में लगे थे इस पर लेकिन इस जो ग्रेप वाइन है जो नीच्चे से चलती हुई यहां से जो मैने गंबले में लगाई हुई यहां तक आगी और यहां फैल गई ए तो देखिए कितने अच्छी यहां भी ग्रोह हुई है मैं पूरे वीवव आपको दिखाता हु लगे यह काफी अच्छी ग्रेप वाइन य लगे हुए हले काफी मैं ग्रेप से एक बंच में और ग्रेप के क्रीब एक बंच में हैं काफी अच्रवन लगए हैं चाहिए अव्ट लगे हैं यहां पर और भी बंच स्सड़ लगे होएं यहां पर और यहां पर नीचे भी ग्रेप की बंची से लगे हुए यह देखें और यहां पर देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं तो फ्रेंड्स यह जो ग्रेप वाइन होती है यह जो है अच्छे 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 में लगे हों देखें। बिद्धक अच्छे इस लगे हुए तो आप यहां पर अपने घर में इस तरह से पोट में ग्रेप्स वाइन उगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप शेयर करिएगा आपको यह वीडियो ऐसा लगा थैंक यू